सभी साथियों को नमस्कार, मैं हूँ पूनम। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Tripti let's learn and grow. आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं जो हमारे छोटे बच्चे हैं जिनकी एज दो से चार साल तक है, उन्हें हम क्या लिखना सिखाएँ, कब लिखना सिखाएँ और कैसे लिखना सिखाएँ, लिखने से पहले उन्हें क्या-क्या चीज़ें हम एक्स्ट्रा सिखाएँ। So let's start the video.
छोटे बच्चों के जो राइटिंग है उसकी शुरुआत करने से पहले हमें बच्चों से कुछ उनकी फिंगर से रिलेटेड एक्टिविटी करानी चाहिए और घर पर ये मदर्स भी कर सकती हैं और स्कूल में टीचर्स भी कर सकती हैं। इसके लिए क्या है कि सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है फ्री हैंड ट्रेसिंग, यानी बच्चा अपनी उंगलियों से, जैसा कि पिक्चर में दिख रहा है, उंगलियों से ट्रेस करे। ट्रेस करने के लिए वो सैंड का यानी रेत का, मिट्टी का, किसी का भी प्रयोग कर सकता है। जब बच्चे रेत पर ट्रेस कर रहे होते हैं तो ये उनकी जो फिंगर्स है, मोटर डेवलपमेंट है, फिंगर्स की मूवमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी हो रहा होता है और इससे बच्चों की पकड़ मजबूत होती है। बच्चे अपनी फिंगर्स को सही दिशा में चलाना शुरू करते हैं, इसलिए फ्री हैंड ट्रेसिंग बहुत ज़रूरी है, जो हमें लिखने से पहले बच्चों से ज़रूर करवानी चाहिए। या आप ज़मीन पर करवा सकते हैं, रेत पर करवा सकते हैं, किसी पार्क में ले गए हैं, पार्क में ज़मीन कोई खाली पड़ी है, बच्चा वहाँ ट्रेस कर लेगा, रेत के ऊपर ट्रेस कर लेगा, तो वो ट्रेसिंग सीख जाएगा। इसके बाद बारी आती है बच्चे के हाथ में आप सिंपल एक क्रेयॉन्स दे दीजिए, जो मोमी कलर होते हैं जिसको कलर्स बोलते हैं, आप वो उसके हाथ में दे दीजिए और एक पेज दे दीजिए। बच्चे को बोलिए, बच्चा इस क्रेयॉन्स को इस पे चलाओ, घिसो, वो अपनी दिशा के हिसाब से जैसे मन करे वैसे उसको पकड़ के घिसेगा। बस हमें ध्यान ये रखना है कि जो हमारा बच्चा है वो जो उसका क्रेयॉन्स है उसकी ग्रिप, उसकी पकड़ को सही प्रकार से पकड़े और जब बच्चा जितने देर चलाएगा उसको घिसेगा उतनी देर तक उसकी फिंगर्स की मूवमेंट पे नज़र रखें कि वो सही दिशा में कर रहा है। बच्चों को पेपर दे दीजिए, 10 से 15 दिन तक ये प्रैक्टिस लिखने से पहले बहुत ज़रूरी है बच्चों से कराना। इससे बच्चों की पेंसिल के ऊपर, क्रेयॉन्स के ऊपर पकड़ मजबूत होती है। तो बच्चों को ये वाली एक्टिविटी तो ज़रूर कराएं, इसकी प्रैक्टिस भी कराएं। तीसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि बच्चा फ्री कलरिंग कर रहा था, यानी जहाँ मन करे पेपर पे अपना कलर अपने हिसाब से कर रहा था, उसमें कुछ भी वो रोक नहीं रहा था। अब हम बच्चों को एक ऑब्जेक्ट ड्रॉ करके दे देंगे, एक शेप्स दे देंगे और बच्चे को कहेंगे कि आप इस शेप के अंदर कलर कीजिए। बच्चा जब इस शेप के अंदर कलर करेगा तो वो एक तरह से खुद को अनुशासित करेगा कि वो कितनी देर पेंसिल चलाए कि पेंसिल इसके बाहर ना जाए और अंदर ही रहे, कितने देर वो ऐसे कलर्स यूज़ करे। इसमें आप अलग-अलग ऑब्जेक्ट बना के बच्चों को दे सकते हैं कि बच्चा इसमें कलरिंग करे।
इस कलर्स करने से बच्चे के दिमाग में ये ऑब्जेक्ट होगा कि अभी तक जो वो बहुत बाहर बाहर कलर कर रहा था या पूरे पेपर को कलर कर रहा था, जो हम उससे करा रहे थे उसकी ग्रिप को मजबूत करने के लिए, अब वो अपनी ग्रिप मजबूत करके एक लिमिट के अंदर, एक बाउंड्री के अंदर वो पेंसिल क्रेयॉन्स चलाना सीख जाएगा। इसमें हम एक चीज़ और करा सकते हैं कि बच्चे को शेप्स दे सकते हैं। जैसे ये ए का शेप बना हुआ है तो बच्चा इसमें ए के शेप में आराम इसको ट्रेस कर रहा है। हम बच्चे से ये करवा, बच्चों से हम रेनबो राइटिंग करवा सकते हैं कि बच्चा अलग अलग कलर के जो क्रेयॉन्स है वो लेके ऊपर से लेके नीचे तक वो उसको करता रहेगा, जिससे बच्चों के अंदर जो राइटिंग की स्किल्स है उसकी में बढ़ोतरी होगी। इसमें जो लास्ट है वो ये है कि बच्चों से लिखना स्टार्ट कराने से पहले हमें बच्चों को कुछ लाइन के कॉन्सेप्ट देना ज़रूरी है। जैसे कि हम देख रहे हैं जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ये एक स्टैंडिंग लाइन वर्कशीट है, यानी बच्चे को हमें स्टैंडिंग लाइन की प्रैक्टिस करानी है। जब बच्चा स्टैंडिंग लाइन लाइन की प्रैक्टिस करेगा तो उसे, उसके अंदर स्टैंडिंग लाइन का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि हाँ, मुझे वन टाइम अगर मैं लाइन खींच रहा हूँ तो ये स्टैंडिंग लाइन है, यानी खड़ी पोजीशन की लाइनें हैं। इसमें हम अलग अलग प्रकार की बहुत सारी एक्टिविटी बच्चों से करा सकते हैं, बट मेन हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि बच्चे को स्टैंडिंग लाइन का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए और बच्चा एक सीधी रेखा खींच पाए, ये ध्यान रखना है। इसके लिए हम अलग अलग प्रकार के जो हमारे पास वर्कशीट पड़ी है उसको यूज़ कर सकते हैं। घर में कोई पेपर होता है उसके ऊपर बच्चे से हम प्रैक्टिस करवा सकते हैं, तो बच्चा अपने आप इस पर लिखना स्टार्ट कर देगा, स्टैंडिंग लाइन का उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सेम इसी प्रकार बच्चे को स्लीपिंग लाइन का कॉन्सेप्ट देना ज़रूरी है कि इस तरह से लाइनें जो होती है वो स्लीपिंग लाइन है, हमें स्लीपिंग लाइन की प्रैक्टिस बच्चों से करवाएंगे और इसके लिए भी अलग अलग प्रकार की वर्कशीट आती है। तो बच्चा एक स्लीपिंग लाइन का कॉन्सेप्ट उसके मन में डेवलप हो जाएगा कि हाँ, ये एक जो लाइन सीधी जा रही है ये स्लीप स्लीपिंग लाइन है, यानी सोई हुई रेखा है। तो बच्चे को स्लीपिंग लाइन का कॉन्सेप्ट भी देना ज़रूरी है। इसके साथ एक और लाइन होती है जिसको हम स्लेटिंग लाइन बोलते हैं। इसमें बच्चे को ना आड़ी तिरछी जो लाइनें होती है ये खींचनी होती है। हम डॉट्स बना के दे देंगे और बच्चे को पता होना चाहिए कि हाँ, इस डॉट को इस डॉट से मिलाना है। बच्चा जब डॉट्स बना रहा होगा, मिला रहा होगा, तो उसको ये जो हमारी लाइंस है ये लाइंस वो डालना सीख जाएगा, स्लैंटिंग लाइन को सीख जाएगा। इसके लिए भी अलग अलग प्रकार के हम पैटर्न को यूज़ कर सकते हैं और बच्चा इस पैटर्न से ये चीज़ों को अच्छे से ग्रिप कर सकता है, सीखता है। बच्चे को विभिन्न प्रकार की जो वर्कशीट है हम वो दे के इसको करा सकते हैं। घर में मम्मी है या जो भी है, स्लेट पर इस एक्टिविटी को करा सकती हैं। स्लेट के ऊपर कराइए, पेपर के ऊपर कराइए, बट बच्चे के हाथ में क्रेयॉन्स दीजिए, अभी पेंसिल ना ही पकड़ाए तो अच्छा है। कुछ आड़ी तिरछी लाइनों का जब हम जानकारी दे देंगे, इसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो ये होती है कि हम बच्चों का को ये बोलें कि बच्चा चल हमें स्टैंडिंग लाइन बना के दिखाओ कैसी होती है स्टैंडिंग लाइन, तो बच्चा हमें स्टैंडिंग लाइन बना तो बच्चा हमें स्टैंडिंग लाइन बना के दिखाएगा, स्लीपिंग लाइन बना के दिखाएगा, स्लेटिंग लाइन बना के दिखाएगा। तो उनकी प्रैक्टिस भी कराते रहें और बनवाते भी रहें। इन लाइन के साथ साथ एक और होता है कर्व। बच्चों को कर्व बनाना सिखाएँ, यानी बच्चे को लाइंस के ऊपर घुमाना सिखाएँ। इसको हम ये बोल सकते हैं कि हाँ बच्चे से, सेमी सर्कल बनाओ। सर्कल तो होता ही है गोल, बट हमें आधा सर्कल बनाना है। तो बच्चे से जो लाइंस है, लाइंस की प्रैक्टिस के साथ ये जो सर्कल्स है, सेमी सर्कल जिसको हम बोल रहे हैं, इसकी भी प्रैक्टिस कराएँ। और बच्चा जब इसकी प्रैक्टिस कर लेता है, पहले पैटर्न के हिसाब से कराएँ जैसा आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, और बच्चा जब इसकी प्रैक्टिस कर लेता है तो उसको ये भी बनाना आ जाता है। तो हमने बच्चे को sleeping line, standing line, slanting line और कर्व बनाना सिखा दिया है और हम उसकी प्रैक्टिस भी करा रहे हैं। इन सब की प्रैक्टिस राइटिंग स्टार्ट कराने से कम से कम एक महीना तो मैं मान दूँगी, वन मंथ आपको इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करानी चाहिए, क्योंकि बच्चे को अगर उसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो बच्चा अपने आप आपको सब कुछ पढ़ के दे देगा। हमें सिर्फ उसके ब्रेन को इस दिशा में छोड़ना है कि वो अपने आप ही पढ़े। बच्चा जब इन लाइंस की प्रैक्टिस कर लेगा तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये होती है कि हम बच्चे को कौन से लेटर से लिखना स्टार्ट करवाएं। तो यहाँ पर ये है कि जो हमने यूज़ करी है लाइनें, स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, तो हमें वो अल्फ़ाबेट्स पहले स्टार्ट करनी चाहिए जो बच्चा इजीली कर सके। और सबसे ज़रूरी ये है कि बच्चे को हर लेवल पे अप्रिशिएट करें, बच्चे को हर लेवल पे मोटिवेट करें कि आपने बहुत अच्छा किया है। अगर बच्चे ने एक सिंगल लाइन भी खींची, एक डॉट भी लगाया है, तो उसको ज़रूर अप्रिशिएट करें कि बच्चा आपने बहुत अच्छा किया है, वेरी गुड, वेल डन। सबसे बात इंपॉर्टेंट ये है कि आप हार ना माने, बच्चे को समय दें, बच्चा समय के साथ इन चीज़ों को बहुत बेहतर तरीके से सीख जाएगा। अच्छा, अब आपको ये बताना है कि यहाँ पर हम कौन सी लाइन से स्टार्ट कराएं, बच्चे को कौन सा अल्फ़ाबेट इंट्रोड्यूस कराएं। तो यहाँ पर ज़रूरी ये है कि कुछ लेटर्स जैसे E, F, H, I, L, T, ये लाइन से मिलकर अक्षर बन रहे होते हैं। तो हम अगर इन अक्षरों को इंट्रोड्यूस कराते हैं बच्चे को तो बच्चा बहुत अच्छे से ग्रिप कर पाता है। तो हमें लाइंस को यूज़ करके इन अक्षरों को लिखना सिखाना है। उससे भी ज़रूरी कि एक दिन में बच्चे को सिर्फ एक ही लेटर इंट्रोड्यूस कराया जाए। मतलब ये कि अगर बच्चे को हम आज ई सिखा रहे हैं तो वो उस पूरे दिन ई चलेगा। नेक्स्ट डे ई से जुड़े कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं, बच्चा इस पर फोकस करेगा। नेक्स्ट डे वो आपको लिख के दिखाएगा। तो एक वर्ड को, एक लेटर को जितना हो सके उतना लंबा खींचिए ताकि बच्चे का कॉन्सेप्ट परमानेंट क्लियर हो जाए। कई बार बच्चे ए से लेकर जेड तक पूरा रट रहे होते हैं उनको, लेकिन अक्षरों की पहचान, वर्ड्स की पहचान, लेटर्स की पहचान नहीं होती है। तो अगर हम बच्चों को बच्चों को पह, उनके पहचान पर जोड़ दें तो बच्चा बहुत अच्छी तरीके से इस चीज़ को पहचानेगा। तो हम इन लेटर से शुरुआत कर सकते हैं। देखिए, लिखना भी एक प्रोसेस है। जैसे हम देखते हैं कि हमारे पास कोई नया बच्चा आता है तो वो सबसे पहले छोटा बच्चा हो रहा होता है, वो सबसे पहले चीज़ों को देखता है, सुनता है, समझता है, उसके बाद ही उस पर प्रतिक्रिया देता है।
ठीक इसी प्रकार जो थोड़ा सा बड़े बच्चे होते हैं वो चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, उनको समझते हैं और हम जो इंट्रोड्यूस करा चुके हैं ओरल, उसको अपने दिमाग से पढ़ रहे होते हैं और सबसे लास्ट में लिख रहे होते हैं। तो लिखने का प्रोसेस सबसे सबसे लास्ट का है, जिसको हम डॉट्स के माध्यम से, लाइनों के माध्यम से बच्चों को सिखा रहे हैं। तो एक बार कोशिश कीजिए और फिर मुझे कमेंट में बताइए कि आपके बच्चे ने इस चीज़ को सीखने में कितना टाइम लगाया।
एक चीज़ मैं यहाँ और बताना चाहूँगी कि छोटे बच्चे के पेरेंट्स बहुत जल्दी उनको ट्यूशन सेंटर में जाके छोड़ देते हैं। तो मैं सभी पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगी कि आप अपने बच्चों के साथ खुद मेहनत कीजिए, किसी भी ट्यूशन सेंटर में बच्चे को ले जाके मत छोड़िए, क्योंकि बच्चों की ग्रोथ के लिए आपका साथ रहना ज़रूरी है। अल्फ़ाबेट्स और अक्षर तो बच्चे सीख ही लेंगे। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह की वीडियो मैं यहाँ पर अपलोड करती रहूँगी। मेरी ये एक छोटी सी एक कोशिश है अपने देश और बच्चों को बेहतर बनाने की। धन्यवाद।